जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी उद्देश्य के साथ और इसी समर्पण भाव के साथ आप अपने उद्देश्य जो कि सब इंस्पेक्टर है उसके प्रति बिल्कुल अग्रसर हैं और समर्पित हैं और साथ में एक युद्ध स्तर की तैयारी कर रहे हैं। तो आइए सबसे पहले हम एक शुभ विचार पर चर्चा करें, देन उसके बाद हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। आइए, लेखक कहता है कि आपकी खुशी आपकी आज़ादी पर निर्भर होती है और आपकी आज़ादी आप कितने साहसी हैं इस पर निर्भर करती है। ये बात बिल्कुल सही है साथियों। जिस प्रकार आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में आप लोगों को फिजिकल भी करना होता है, साथ में आप जो है रनिंग करते हैं, ये सब सारी जो चीज़ें हैं ये अपने आप में एक बहुत बड़ा साहस है। तो इसी उद्देश्य और इसी भावना के साथ, इसी उमंग के साथ, इसी उत्साह के साथ इसे जारी रखिएगा। और जो 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के जो सेशन होने वाला है, अभी चल रहा है आपका मैथमेटिक्स चल रहा है, एप्टीट्यूड वाला पोर्शन, उसके बाद आपका चल रहा है science and science and technology वाला पोर्शन जो कि आपका प्रधान सर पढ़ा रहे हैं, और जो है मेरा चल रहा है आपका भारतीय भूगोल का। इसके बाद सभी सब्जेक्ट्स आप लोगों को कवर कराए जाएंगे, तो किसी प्रकार का डाउट ना रखें और अपनी निरंतरता बरकरार रखें। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। आइए अब हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। भारत का भूगोल हमारा विषय चल रहा है, जिसमें आज देखने वाले हैं हम अभ्यारण्य और पर्या जो आपका नेशनल पार्क हो गया है ना, राष्ट्रीय उद्यान भी देखेंगे इसमें। तो इसमें राष्ट्रीय उद्यान मेंशन नहीं है, तो राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, पर्यटन स्थल और साथ में जनजाति जो कि भारत की जनजातियों से प्रश्न पूछा जाता है, वो सारा कंसेप्ट हम धीरे धीरे क्लियर करते जाएंगे। तो आइए हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया साथियों कि भारत में महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान आपके सामने हैं। इससे सीधा सीधा प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से राज्य में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है। अगर राष्ट्रीय उद्यान के सॉरी अगर राष्ट्रीय उद्यान के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान अगर देखा जाए किसमें है, तो आपका मध्य प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान है, जिसकी संख्या 10 है। क्लियर। और भारत में कुल आपका याद रखिएगा 106 राष्ट्रीय उद्यान है। कितने राष्ट्रीय उद्यान है? 106 राष्ट्रीय उद्यान है भारत में कुल। और यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न आप लोगों को पूछा जाता है। ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और प्रश्न के माध्यम से भी हम समझते जाएंगे। क्लियर है, तो इसे याद रखना है। ठीक, आगे बढ़ें, आइए।
अब हमारा आता है पहला प्रश्न। पहला प्रश्न जो कि आपका हम यहाँ करते हैं कि प्रश्न पूछता है कि किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक होगा भाई, है ना, ये क्या होगा, सबसे अधिक, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। किस भारतीय राज्य में राज्य में सबसे अधिक क्षेत्र वन आच्छादित है? तो याद रखिएगा साथियों कि आपका महाराष्ट्र, सॉरी आपका मध्य प्रदेश जो है, क्षमा चाहूँगा महाराष्ट्र निकल गया था, ऑप्शन पहले दिख गया, तो ऑप्शन देखिए महाराष्ट्र, असम, झारखंड, मध्य प्रदेश या तेलंगाना। तो सबसे ज़्यादा अगर कहीं क्षेत्र वन आच्छादित है तो आपका है मध्य प्रदेश। क्लियर है, ये क्षेत्रफल के अनुसार है, ठीक है, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे ज़्यादा अगर बोलेगा तो कहाँ है आपका मध्य प्रदेश। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। अगला है काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा साथियों, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ना, आओ आप लोगों को दिखाता हूं नक्शे में। <clears throat> ये रहे नक्शा महोदय, और नक्शा महोदय में असम कहाँ है भाई? ये रहा असम, ये रहा काजीरंगा नेशनल पार्क। बहुत ही मनमोहक दृश्य से सब संपन्न जो आपका ये राष्ट्रीय उद्यान है, और यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है कि यह ये किस लिए प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा ये जो है स्पेसिफिक पूछेगा किस लिए प्रसिद्ध है, तो आपका एक सींग वाले गेंडे या एक सींग वाले राइनो के लिए प्रसिद्ध है आपका काजीरंगा नेशनल पार्क। क्लियर है, याद रहेगा। सीधा प्रश्न पूछा जाता है क्योंकि ये प्रश्न कई बार दोहराया गया है, लगभग आठ दस बार परीक्षाओं में वनडे एग्जाम में पूछा गया है। तो याद रखना है क्या है आपका काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है, तो आपका असम में है। ठीक है, ये असम महोदय दिखे, और एक सींग वाले राइनो या एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। दरअसल यहाँ जलकुंभी के लिए भी ये बहुत क्षेत्र जो है प्रसिद्ध है, लेकिन जो है आपका जलकुंभी से तात्पर्य आपका जल में जो पौधे उग जाते हैं ना, जलकुंभी, और आपका क्या होता है एक कमल का फूल हो गया, ये यहाँ बहुत अच्छा, मैं बहुत मनमोहक दृश्य है, घूमने जाइएगा कभी, लेकिन अभी नहीं, परीक्षा के दृष्टिकोण से अभी पढ़ाई करना अनिवार्य है। क्लियर, पता चला सर बोले घूम के आओ तो निकल गए रिजर्वेशन करा के, ऐसे नहीं भाई है, अभी नहीं जाना। क्लियर, आगे बढ़ते हैं आइए। अगला है भारत का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? प्रश्न तो पूछा है किस राज्य में स्थित है, तो याद रखना है साथियों भारत का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार में स्थित है, जो कि आपका विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य है। क्लियर है, कहाँ है? बिहार में विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार में स्थित है, गंगा नदी में। क्लियर है, गंगा नदी का 50 किलोमीटर का क्षेत्र जैसा है, उसको जो है अपनाया गया है किसके लिए? आपका डॉल्फिन के आपका संरक्षण के लिए। क्लियर है, आगे बढ़े आइए।
अगला है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अरे अभी तो बताया भाई, फिर से आ गया प्रश्न, चलो कोई बात नहीं। कहाँ है काजीरंगा? असम में। क्लियर, आइए आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न कई बार दोहराया गया ना, काजीरंगा से प्रश्न पूछता ही है हमेशा। भारत का फल समुद्री जैव विविधता राष्ट्रीय केंद्र, जिसे NCMB national centre for marine biodiversity कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है साथियों, आओ दिखाऊं आप लोगों को एक बार। ये दिख रहा है आपको कच्छ की खाड़ी दिखेगा, ये आपका, ये तो कच्छ का रण वाला क्षेत्र है, इस तरफ के क्षेत्र में आपका स्थित है, थोड़ा नीचे में स्थित है, क्षमा चाहूँगा, ये वाले क्षेत्र में स्थित है। और याद रखिएगा ये समुद्रीय नेशनल पार्क है हमारा भारत का, और ये जो है आपका कच्छ की खाड़ी में स्थित है। और कच्छ की खाड़ी में स्थित होने के साथ यहाँ जो है आपका, अगर स्पेसिफिक लोकेशन पूछा तो क्या बताओगे? स्पेसिफिक लोकेशन पूछेगा तो आपका जामनगर बताओगे। क्या बताओगे? जामनगर। तो याद रखना national centre for marine diversity जो कि आपका इसके अंतर्गत आता है, या मैरीन डाइवर्सिटी मतलब कि आपका जितने भी <clears throat> मतलब जलीय जीव होते हैं ना, उन लोग का संरक्षण संवर्धन किया जाता है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, इसे जरूर देखिएगा। कहाँ गए महोदय? ये पक्षी, क्यों बोल रहा हूं कि ये जो पक्षी अभ्यारण्य है ना, ये स्थित है आपका गोवा में। कहाँ है? गोवा में। लेकिन अगर कह देगा, यहां मैं लिख देता हूं सलीम अली नेशनल पार्क, ठीक है, तो ये है आपका हमारे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर में। इसे याद रखना नहीं भूलना है, याद रखना ही है, यहाँ से प्रश्न घुमाएगा। अगर बोलेगा पक्षी अभ्यारण्य तो गोवा में है, और सलीम अली अगर नेशनल पार्क बोलेगा तो आपका कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। अगला है, अगला प्रश्न है हमारा, किस राज्य में नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो ऐसे सीधा प्रश्न पूछेगा, इसलिए मैं ऐप रखा हूं, वहां से जितने भी आपके नेशनल पार्क है जितना याद हो सकता है, स्पेशल जो जो प्रश्न पूछे गए हैं पिछली परीक्षाओं में, पिछली बार का अगर आप एसआई का प्रश्न पत्र देखोगे प्रीलिम्स का, तो मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है वो रिपीटेड क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो दिमाग लगा के पढ़ना है, ठीक है, ज़्यादा और कम की बात नहीं है, बात यह है कि बेहतर तरीके से तैयारी करनी, क्लियर। और Competition Community आप लोगों के साथ है, ठीक। तो आइए, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित कहाँ है आपका? कर्नाटक में। कहाँ है? कर्नाटक में, ठीक है। पेरियार बोलेगा तो कहाँ है आपका? केरल में। लेकिन कर्नाटक में क्या है आपका? नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। क्लियर, आगे बढ़े। ऐसे बार बार पढ़ते रहोगे तो याद होते जाएगा।
रामेश्वरम और तूतीकोरिन के बीच 21 द्वीप किस चर्चित नाम से जाने जाते हैं, जो कि दुनिया का बेहतरीन समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व कहलाता है। दुनिया का बेहतरीन बायोस्फीयर रिजर्व कहलाता है आपका। यहाँ दिखेगा आपका कि पाक जलडमरू मध्य मन्नार की खाड़ी, ये आपका आंसर होगा मन्नार की खाड़ी। अब बायोस्फीयर रिजर्व भी याद होना चाहिए, ठीक है। कंटेंट तो डाला नहीं गया है, लेकिन मैं आप लोगों को याद करा देता हूँ। आइए पेज निकाल के, आइए साथियों एक मैप ड्रॉ कर लेते हैं। और बायोस्फीयर रिजर्व जो कि कुल टोटल 18 है, महेंद्र गिरी गिरी जो है अभी मतलब घोषित किया गया है, लेकिन याद रखिएगा आपका <clears throat> अट्ठारह बायोस्फीयर रिजर्व हमें याद होना अनिवार्य है। क्लियर? आओ देखो बना लेते हैं इसे। ये हमारे भारत के नक्शे महोदय, ठीक है, समझ जाना भाई, कुछ कुछ जो है भारत की तरह दिखाई देगा, है ना ये, ठीक है। देखो एकदम ट्रेस करना है, ठीक है। ये अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और ये श्रीलंका वाला क्षेत्र है, तो अभी बताया मैंने, उसको भी बताता हूँ। तो यहाँ आपको मिलेगा आपका ग्रेट निकोबार। क्या मिलेगा? ग्रेट निकोबार। याद करते जाना है, मेंशन करते जाना है, ग्रेट निकोबार, ठीक है, पहला हो गया। फिर तमिलनाडु में आपको क्या मिलेगा? तो यहाँ आपको मिलेगा गल्फ ऑफ मन्नार या आपका मन्नार की खाड़ी, ठीक है। इसको भी जो है कोडिंग में लिखता हूँ जी, है ना, सब समझते जाना, जगह थोड़ा सा कम है। क्या हो जाएगा आपका? गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, मन्नार की खाड़ी कहाँ है? तमिलनाडु में स्थित। अब केरल में देखेंगे तो क्या होगा आपका? केरल में याद रखना है आपका अगस्त मलाई। क्या याद रखना है? अगस्त मलाई, अगस्त मलाई। क्लियर? क्या क्या बताया? ग्रेट निकोबार, ग्रेट आपका गल्फ ऑफ मन्नार, फिर उसके बाद अगस्त मलाई वाला क्षेत्र। यहाँ मिलेंगे आपको आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में याद रखना है साथियों श्री सेलम। क्या याद रखना है? श्री सेलम। आंध्र प्रदेश में क्या याद रखना है? श्री सेलम। फिर से इसे जो है छोटे फॉर्मेट में लिख रहा हूँ, समझ जाना, इसे मिटाल देता हूँ। और आपका श्री सेलम, क्लियर है। अब देखो यहाँ तक का क्लियर हुआ, ग्रेट निकोबार, आपका गल्फ ऑफ मन्नार, अगस्त मलाई और श्री सेलम। अब देखो यहाँ से कंटिन्यू राज्य में मिलेगा ना, सबसे पहले क्या आएगा आपका गुजरात। तो यहाँ याद रखना है कच्छ का रण। क्या याद रखना है? कच्छ का रण, ठीक है, ये याद रखना है। देन उसके बाद यहाँ इस आपको मिलेगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में दो याद रखना है, क्या क्या? पंचमढ़ी और पन्ना। क्या याद रखना है? पंचमढ़ी और पन्ना। बाजू में छत्तीसगढ़ महोदय मिलेंगे, तो छत्तीसगढ़ में क्या याद रखना है यहाँ आपका अचानक मार बायोस्फीयर रिजर्व, क्लियर। उसके बाजू में मिलेंगे आपको उड़ीसा, तो उड़ीसा में याद रखना है आपको क्या? उड़ीसा में क्या याद रखना है आपको? श्रीशैलम। क्या याद रखना है? श्रीशैलम, क्लियर। उसके बाद आपका पश्चिम बंगाल, उड़ीसा ज़्यादा तट हो गया, ये हो गया आपका पश्चिम बंगाल, तो पश्चिम बंगाल में याद रखना है सुंदरवन।
क्या याद रखना है? सुंदरवन। फिर से बता रहा हूँ, याद रखो। गल्फ ऑफ मन्नार मिला, फिर उसके बाद आपका सॉरी आपका ग्रेट निकोबार मिला, गल्फ ऑफ मन्नार, फिर अगस्त मलाई, अगस्त मलाई के बाद आपका श्रीशैलम, श्रीशैलम के बाद कच्छ करण गुजरात में, फिर पंचमढ़ी और पन्ना, फिर उसके बाद आपको क्या मिला? अचानक मार बायोस्फीयर रिजर्व जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है। उड़ीसा में क्या याद रखना है आपका? सिमलीपाल। क्या याद रखना है? सिमलीपाल। और महेंद्रगिरी के ऊपर अपवाद है, एक बार करंट में जरूर देखिएगा। फिर उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में क्या है? तो पश्चिम बंगाल में याद रखना है सुंदरवन, तो यहाँ का पोर्शन क्लियर हुआ। देन उसके बाद आपको यहाँ हिमाचल प्रदेश मिलेगा। हिमाचल प्रदेश में याद रखना है कोल्ड डेजर्ट। क्या याद रखना है? Cold desert. कोल्ड डेजर्ट के बाद आपको यहाँ उत्तराखंड मिलेगा, तो उत्तराखंड में याद रखना है आपको नंदा देवी। क्या याद रखना है? नंदा देवी। क्या याद रखना है? नंदा देवी। क्लियर। फिर उसके बाद सिक्किम में आएंगे तो सिक्किम में याद रखना है कंचनजंगा। कंचनजंगा पर्वत बताया था ना, भारत की सबसे ऊंची चोटी, पूरा प्रश्न भी करवाया था, तो आपका यहाँ क्या याद रखेंगे? कंचनजंगा। ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पहुंचे कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। तो अरुणाचल प्रदेश में याद रखना है दिहांग दिबांग। क्या याद रखना है? दिहांग दिबांग। अरुणाचल प्रदेश में क्या है? दिहांग दिबांग। पूरा मेरे आवाज को सुनते हुए याद रखना है आपको, अभी फिर से दोहरा दूंगा एक बार। क्लियर? दिहांग दिबांग। फिर यहाँ मिलेगा आपको असम वाला क्षेत्र, और असम वाले क्षेत्र में क्या याद रहेगा आपको? असम वाले क्षेत्र में याद रहना चाहिए आपको मानस एवं डिब्रू सिखोवा, दो है यहाँ, ठीक है। जैसे पंचमढ़ी और पन्ना मध्य प्रदेश में, तो यहाँ क्या याद रहना है आपका? दो। और ये दो कौन से हैं आपके? मानस और आपका डिब्रू सिखोवा, या डिब्रू सिखोवा भी होता है ना, ठीक है। मानस और डिब्रू सिखोवा याद रखना है कहाँ? असम में। क्लियर। उसके बाद आपका आपका यहाँ जाएगा आपका मेघालय। मेघालय में याद रखना है नौकरेक। क्या याद रखना है? नौकरेक, नौकरेक। क्लियर। तो ये इतने बायोस्फीयर रिजर्व हमें याद होना अनिवार्य है। क्या क्या बताया? एक देखो, पहला नंबर आपका ग्रेट निकोबार, फिर उसके बाद आपका गल्फ गल्फ ऑफ मन्नार, फिर केरल में अगस्त मलाई, आपको आंध्र प्रदेश में क्या मिलेगा? श्रीशैलम, गुजरात में कच्छ करण, गुजरात में कच्छ करण के बाद कहाँ जाएंगे अपन? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में याद रखना है पंचमढ़ी और पन्ना। फिर उसके बाद कहाँ पहुँचे अपन? छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में याद रखना है साथियों हमें आपका अचानक मार बायोस्फीयर रिजर्व। फिर उसके बाद आपका उड़ीसा में पहुंचेंगे तो उड़ीसा में सिमलीपाल, फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल में तो सुंदरवन का डेल्टा पढ़ाया था ना, सुंदरवन बायोस्फीयर रिजर्व। फिर कोल्ड डेजर्ट याद रखना है आपको हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में याद रखना है नंदा देवी, कंचनजंगा याद रखना है सिक्किम में, डिब्रू आपका <coughs> दिहांग दिबांग याद रखना है अरुणाचल प्रदेश में। उसके बाद जो है आपका मानस और डिब्रू सिखोवा कहाँ याद रखना है? असम में। और आपका मेघालय में याद रखना है नौकरेक। तो इतना बायोस्फीयर रिजर्व पूछता है सीधा, तो याद रखना है। अभी किसके बारे में प्रश्न में देखा हमने? आपका ग्रेट निकोबार, जो कि बहुत ही मनमोहक दृश्य यहाँ का आता है, जो कि 21 द्वीपों में विभाजित है। क्लियर। आगे बढ़े। अगला है पेरियार गेम अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। पेरियार गेम अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा पेरियार गेम अभ्यारण्य जो कि केरल में है वो आपका जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, आइए नंदा देवी जीवमंडल किस राज्य में स्थित है? तुरंत आंसर लगाओ, अभी बताया हूँ। जीवमंडल या बायोस्फीयर रिजर्व नंदा देवी कहाँ है? नंदा देवी है आपका उत्तराखंड में, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में क्या देखा था हमने? हिमाचल प्रदेश में देखा था आपका कोल्ड डेजर्ट। असम में क्या देखा? तो असम में दो देखा था हमने, क्या क्या? मानस और डिब्रू सिखोवा। और आपका याद रखना है छत्तीसगढ़ में Achanakmar biosphere reserve. Biosphere reserve याद होना चाहिए, जरूरी है, अभी के परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जा रहे हैं। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, ठीक है। पर्यटन केंद्र आ गए भैया, आइए भैया आइए। देखो ये सब जो है सर्च करके देखना अपने मोबाइल में, मैं बताते जा रहा हूँ। जम्मू कश्मीर में गुलमर्ग सोनमर्ग सुने हो ना, ये हमारा कौन सा वृहद हिमालय के नीचे आपका क्या है, लघु हिमालय वाला क्षेत्र। लघु हिमालय वाले क्षेत्र में आपका क्या है, आपका गुलमर्ग। यहाँ मर्ग मतलब क्या होता है, घास होता है, घास मतलब कि ऊंची घास होती है उसे मर्ग कहा जाता है। तो गुलमर्ग सोनमर्ग वाला क्षेत्र, तो ए का थ्री होगा, कहाँ गया अब दिमाग से बनाएंगे, ए का थ्री यहाँ दिखाई दे रहा है, ए का थ्री यहाँ दिखा। हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में है कसौली, हिमाचल प्रदेश में है कसौली, तो आपका बी का फोर हो जाएगा, तो ये रहा आंसर। तो गुजरात में क्या दिखाई दे रहा है आपका, उड़वाड़ा दिखाई दे रहा है, और तमिलनाडु में आपका पॉइंट आपका कैलीमार, ठीक है। ये भी बहुत ही प्रसिद्ध जगह है घूमने के दृष्टिकोण से देखा जाए तो। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। अगला है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करके सही उत्तर देख लेते हैं भाई। पर्यटन स्थल वाला है, देखो पर्यटन स्थल आ रहा है ना अब, ठीक। आओ देखो साथियों कि आपका, तो आपका यहाँ देखिए चकराता जो है वो आपका उत्तराखंड वाले क्षेत्र में है चकराता, जो कि एक पर्यटन स्थल है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका ए का तीन यहाँ दिखाई दे रहा है और यहाँ दिखाई दे रहा है। हफलांग, हफलांग जो है वो असम में है, कहाँ है, असम में है। तो चकराता उत्तराखंड, हफलांग जो है असम, तो कितना हो गया, मतलब बी का क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, दिख रहा है कहीं, दोनों को बी का एक दिख रहा है, ठीक है। आइए देखें कल कलिम्पोंग, कलिम्पोंग जो है आपका कहाँ है, कलिम्पोंग है आपका पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो अब दिख जाएगा आंसर, हाँ दिख गया आंसर भाई, ये रहे महोदय, ये इसका आंसर होगा। तो ये पर्यटन स्थल को एक बार सर्च करके गूगल महोदय से बिल्कुल देखें, ठीक है। आगे बढ़ें। अगला है निम्न स्थलों स्मारकों पर विचार कीजिए, देख लेते हैं भाई। ओके देखो यूनेस्को के विश्व विरासत सूची वाला प्रश्न है ना ये, इसको रखा इसलिए गया है, ठीक है। इस स्तर का अगर प्रश्न नहीं पूछता है भी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में करंट में जो यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल किए गए हैं वहाँ से प्रश्न आने की आपकी संभावना सबसे ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक। तो आइए देखिए कि चंपानेर पावागढ़ पुरातात्विक उद्यान ये जो है आपका, ठीक है, क्या बोल रहे हैं, उपरोक्त में से कौन से यूनेस्को के विश्व विरासत सूची स्थल में सम्मिलित है? तो चंपानेर भी है, छत्रपति शिवाजी स्टेशन मुंबई वाला है वो भी है, ठीक है, मामल्लपुरम भी है, सूर्य मंदिर कोणार्क मंदिर ये भी है। तो ये चारों जो है आपका क्या है, यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में। और वर्तमान में अगर प्रश्न पूछा जा सकता है तो धौलावीरा से प्रश्न जरूर पूछेगा। धौलापुरा, धौलावीरा क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल है, जो कि आपका एक औद्योगिक नगर था धौलावीरा, ठीक है। धौ-, मतलब लोथल था औद्योगिक नगर। धौलावीरा जो है वहाँ की उच्चतम निकासी व्यवस्था के लिए वो बहुत प्रसन्न, प्रसिद्ध था। तो उसको क्या किया गया है अभी वर्तमान में कुछ ही सत्र पहले आपका यूनेस्को को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में भगवान रंगनाथ, जिन्हें भगवान वेंकटेश भी कहा जाता है, उनका मंदिर कहाँ है? ठीक है, देख लें तो आपका बिलीगिरी रंगा पहाड़ी पर स्थित है भगवान रंगनाथ या भगवान वेंकटेश का मंदिर। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। भारतीय पर्यटन मंत्रालय ने भारत में पर्यटन को प्रोत्साहित करने हेतु जिस अवधारणा को लोकप्रिय करने का उपयोग किया है वह है, तो याद रखिएगा लोकप्रिय करने के लिए उसे अतुल्य बना दिया गया है, यानी आपका अतुल्य भारत मिशन के तहत। क्लियर है? ठीक है। और भारतीय पर्यटन मंत्रालय के अभी वर्तमान के मंत्री कौन है, ठीक है, अध्यक्ष कौन है, इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ। क्लियर? मंत्रालय से प्रश्न पूछेगा भाई, तो एक एक मंत्रालय याद होना चाहिए। क्लियर? तो आपका कौन है बताओ भारतीय पर्यटन मंत्रालय वर्तमान में। आगे बढ़े। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ओके ठीक है, गुलाब जयपुर गुलाबी नगर सही है। देखो भाई ये बताया था एक बार शहरों का नाम, तो आइए देखें। उज्जैन महाकाल का नगर, बिल्कुल सही, सावन का महीना चल रहा है और उज्जैन अभी बहुत सारे लोग घूमने जा रहे हैं, ठीक है, आप लोग भी जा सकते हैं घूमने के लिए, ठीक, लेकिन थोड़ा परीक्षा को देखते हुए भाई, है ना, बाकी भगवान तो हमारे दिल में है, हृदय में, ठीक। आगे बढ़ते हैं ये, ठीक है, मैं किसी को ठेस नहीं पहुंचा रहा हूं भाई, है ना, आपका जा सकते हैं घूमने। कोलकाता आनंद का नगर सही है। जैसलमेर, जैसलमेर नहीं उदयपुर है आपका, झालो नहीं होता, ये झीलों का होगा, है ना, झीलों का नगर जो है आपका उदयपुर है, ये होगा आपका गलत आंसर, सुमेलित नहीं। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। अगला है, भारत में निम्नलिखित नगरों में से किससे गुलाबी नगरी कहते हैं? तुरंत आंसर लगाओ, जयपुर। ठीक है, घूमने जाना भाई बहुत बेहतरीन जगह है ये ना, अगर राजस्थान में जयपुर नहीं गए तो कहाँ गए, है ना, लेकिन अभी नहीं, परीक्षा है, ठीक। आगे बढ़े, अगर धार्मिक स्थिति में आप उज्जैन जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर बनाइए। ठीक है भाई, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश आपका ये भी पर्यटन स्थल वाला ही प्रश्न है ना। हिमाचल प्रदेश जो है आपका किलांग मिलेगा हिमाचल प्रदेश में आपका, तो ये होगा इसका आंसर किलांग। उत्तराखंड, अब मेरे को मालूम है तमिलनाडु ऊटी में है तो डी का टू मिलेगा कहीं भी, तो कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है डी का टू, और यहाँ भी तो दिख रहा है भाई। अब देखो हिमाचल प्रदेश का भी यही है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, आ जाते हैं वापस अपनी स्थिति में। तो उत्तराखंड में है आपका उत्तराखंड में चिकमंगलूर, हाँ उत्तराखंड में चिकमंगलूर है भाई, है ना। और कर्नाटक में औली है, कर्नाटक में औली है। तो आपका नहीं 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 क्षमा चाहूँगा भाई, थोड़ा हौच पौच हो गया, देख लेता हूँ ना एक बार फिर से। हिमाचल प्रदेश में है आपका किलांग, मुझे मालूम है, मिटलना नहीं है, बनना है, ठीक है। आपका किलांग है मतलब। तमिलनाडु में ऊटी है, मुझे मालूम है। तो डी का टू यहाँ भी दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद है उत्तराखंड, उत्तराखंड में आपका होगा औली, उत्तराखंड में है औली भैया, याद रखना, मैं गलत बना दिया था उस समय, है ना। और कर्नाटक में है चिकमंगलूर, बेंगलुरु, ऐसे टाइप के जगह का नाम रहता है ना वहाँ। तो इसका इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, देखो ए का तीन, ए का तीन यहाँ भी है वहाँ भी है, बी का वन, बी का वन यहाँ है, तो ये होगा इसका आंसर। क्लियर, आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरी माता स्थित है? सबरी माता कहाँ स्थित है, तुरंत लगाया जाए इसका आंसर। तो याद रखना है, आप लोगों ने लगा लिया होगा अभी तक के आंसर। केरल जो है यहाँ है आपका सबरीमाला मंदिर, बहुत ही मनमोहक दृश्य है यहाँ का। केरल कभी जाएं तो यहाँ घूमने जरूर जाएं, ठीक है। आपका नदी टापू जैसे एरिया में जो है ये मंदिर है, एक बार सर्च करके देखिएगा, ठीक है, सर्च करके देख लीजिएगा, ठीक है। जाना होगा तो जा भी सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वस्त नगर घोस्ट टाउन नहीं है? अरे बाप रे, ठीक, देखो कमजोर दिल वाले के लिए प्रश्न नहीं है ये, ठीक। आओ देखो, कुलधारा, कुलधारा ये राजस्थान वाले क्षेत्र में है, ठीक है। तो धनुषकोडी, धनुषकोडी भी आपका बहुत ही कुख्यात जगह है, लखपत वाला क्षेत्र भी है। तो आपका चरखारी, चरखारी जो है ये घोस्ट टाउन नहीं है। बाकी कुलधारा, धनुषकोडी और लखपत ये पढ़ा है, पढ़ा गया है मेरे द्वारा। तो आपका कुलधारा, धनुषकोडी और लखपत ये जो घोस्ट टाउन है यहाँ, मतलब यहाँ जो है घोस्ट मतलब समझ सकते हैं आप, चरखारी नहीं है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। मांद और मांद नहीं होगा भाई, मांड होगा ना ये, मांड। अरे हमारे छत्तीसगढ़ का नदी मांड, ऐसे लिख देता हूँ ना, मांड। मांड और लात नदी जानते हो ना, मांड नदी, मांड और लात नदी, फिर उसके बाद महानदी जाती है, तो बीच में जो है आपका कौन सा जगह पड़ता है इसको भी बताना, ठीक है, संगम स्थल में। तो यहाँ जो है महानदी के संगम पर कौन सा धार्मिक स्थल है, तो चंद्रहासिनी देवी जी का मंदिर है यहाँ, ठीक है। यहाँ से जो है पर्यटन स्थल है ये भी। आगे बढ़े, पर्यटन स्थल नहीं भाई, धार्मिक स्थल है, ठीक है। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। आगे बढ़े, चारागाह हिल स्टेशन, चारागाह से ये मत सोच लेना चराई वाला क्षेत्र, चारागाह को क्या कहा जाता है, हिल स्टेशन कहा जाता है। आइए देखें, बन्नी चारागाह, बन्नी चारागाह जो है वो आपका गुजरात में है। कहाँ है? गुजरात में है बन्नी चारागाह। तो एक का तीन, यहाँ दो जगह दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद है खज्जियार पहलगाम, तो खज्जियार चारागाह जो है उत्तराखंड में है, तो क्या हो जाएगा? बी का वन हो जाएगा। तो बी का वन दो जगह दिखाई दे रहा है, यहाँ भी दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है। फिर उसके बाद है आपका खज्जियार, खज्जियार जो है आपका हिमाचल प्रदेश में है और पहलगाम जो है वो आपका जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? खज्जियार का फोर। तो इधर दिख रहा कहाँ है, इधर से फोकस कमज़ोर रहता है ना थोड़ा, ये तो आपका ये हो जाएगा इसका आंसर। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित स्थानों में कहाँ शैंपेन जनजाति पाई जाती है? ओ माय गॉड, शैंपेन जनजाति, जरावा जनजाति और सेंटलिन जनजाति जो है आपका कहाँ मिलेगी? निकोबार द्वीप समूह में यहाँ ये मिलेंगे, ठीक है। अब जनजातियों से प्रश्न देखने को मिलेगा भाई, ठीक है, तो याद रखना है आपका कौन कौन सी जरावा जनजाति, शैंपेन जनजाति, सेंटलिन जनजाति ये कहाँ मिलेगी? अंडमान निकोबार से प्रश्न सीधा सीधा पूछता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, आइए आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं हम हमारा। सही संबंध बनाइए, जनजातियों से संबंधित है, सोच समझ के बनाना है, ठीक है। तो भील जनजाति जो है वो आपका दिल्ली और राजस्थान वाले क्षेत्र में अरावली श्रृंखला, हाँ ये आपका दिल्ली के नीचे वाला अरावली श्रृंखला वाले क्षेत्र में विंध्याचल और सतपुड़ा रेंज के तरफ मिलेगी भील जनजाति। तो ये चार होगा, किसमें दिख रहा है चार? यहाँ दिख रहा है और यहाँ दिख रहा है, ठीक है। खरिया जनजाति ये मयूरभंज की पहाड़ी वाले क्षेत्र में मिलेगा, ठीक है। टोडा जनजाति, टोडा जनजाति जो है नीलगिरी की पहाड़ी मतलब दक्षिण भारत में टोडा लोग मिलेंगे, ठीक है, टोडा जनजाति मिलेंगे, ठीक है। उरांव जनजाति हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में सबसे शिक्षित जनजाति जो कि रांची के पठार में मिलेंगे। तो क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक, ये वाला आंसर होगा, चार तीन दो एक। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। अगला है, कौन सी जनजाति पशुपालन के लिए जानी जाती है? तो याद रखिएगा बकरवाल जनजाति जो है वो पशुपालन के लिए जानी जाती है। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। देखो संथाल जनजाति जो है ना वो झारखंड वाले क्षेत्र में मिलेगी, मतलब एक थ्री होगा। कहाँ दिख रहा है? ये आपका आंसर मिल गया। तो इस प्रकार से स्मार्ट वे पे भी आंसर लगाना है। अब मिला सकते हैं कि आपका भील जनजाति कहाँ मिलेगी? राजस्थान बताया, अरावली श्रृंखला। टोडा कहाँ? दक्षिण में मिलेगी, मतलब तमिलनाडु वाले क्षेत्र में। जरावस, जरावा होगा ये, जरावस भी कहा जाता है इन्हें, तो अंडमान एवं निकोबार आपका द्वीप समूह में मिलेगा। तो यहाँ से प्रश्न बहुत ही गौर से और सोच समझ के रखिएगा दिमाग में। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है, संथालों में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा है? तो याद रखिएगा बुपला। बुपला जो है इनके विवाह का जो है पद्धति है, जैसे हमारे यहाँ डुकू विवाह होता है और आपका आ, मतलब भड़ौनी विवाह होता है, तो ये सब जो है बहुत सारे विवाह है हमारे यहाँ, ठीक है। भड़ौनी गीत गाया जाता है जी, सॉरी, आपका ढोकी विवाह हो गया, और दिमाग में आ नहीं रहा है, बहुत सारे विवाह है छत्तीसगढ़ में अगर देखें परिप्रेक्ष्य में तो आपका उसी प्रकार से संथालों में जो कि आपका कहाँ पाए जाते हैं, झारखंड वाले क्षेत्र में, उनमें बुपला विवाह जो है सबसे प्रसिद्ध है, ठीक है, सामान्य रूप से। अगला है निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? तो केरल में पाई जाती है चेंचू जनजाति। कौन सी? चेंचू। कौन सी जनजाति? चेंचू जनजाति पाई जाती है आपका केरल में। क्लियर? आगे बढ़े। आपका निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? तो ये जो दिख रहे हैं महोदय थारू जनजाति, ये दीपावली को शोक के रूप में मनाई जाती है। और आप लोगों को एक टारगेट देता हूं मैं कि बताइए थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है। क्लियर? उरांव तो झारखंड वाला क्षेत्र, हमारे छत्तीसगढ़ के उत्तर क्षेत्र में पाई जाती है, छत्तीसगढ़ की सबसे शिक्षित जनजाति। वैसे ही अगर देखें तो आपका <clears throat> आ, मतलब आर्थिक रूप से संपन्न जनजाति आपका कौन सा है, ये भी कमेंट में बताइए, ठीक है। तो ये जनजाति जो है इससे ये विशेषताओं का प्राप्त होना आपके दिमाग में बहुत ज़रूरी है। क्लियर? इसी के साथ आशा करता हूँ इतना आप लोगों ने कवर किया होगा और इसे दोहरा के भी देखिएगा। इसमें जितने प्रश्न रखा गए हैं वो सारे तार्किक प्रश्न हैं और वहाँ से प्रश्न हमेशा जो है अधिकतर प्रश्न जो है सात से आठ बार रिपीटेड प्रश्न है। क्लियर? उसके साथ हमने डिटेलिंग भी देखी, साथ में बायोस्फीयर भी याद रखा। तो सारा चीज़ इस परिप्रेक्ष्य से याद होना आप लोगों के लिए अनिवार्य है। और जो है आशा करता हूं कि जो आपका भूगोल का सेगमेंट है उसमें से जो पूछा गया है प्रश्न, अगर देखा जाए पिछली कक्षा में तो तीन से चार क्वेश्चन का लोड रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है हमें इसकी तैयारी बेहतर रखनी है, क्योंकि बार बार बताता हूं साथियों कि परीक्षा निकालने के लिए क्या नहीं पढ़ना है इस पर सबसे ज़्यादा जोर दिया जाता है, ठीक है। क्या जो नहीं पढ़ना है और जो पढ़ना है वो किससे होगा आपका, हमारा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होता है वो हमारा ब्लूप्रिंट होता है, मतलब कि आपका उसी से संबंधित प्रश्न का वेटेज रहता है, ठीक है। लेकिन स्तर जो है वो बढ़ता जाता है। आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोगों को मेरी समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा साथियों, जय हिंद, जय भारत।